पहले सुन लो अच्छे से। Basic conceptsofgeometry. बच्चा ये चैप्टर अगर अच्छे से समझ गया तो ज्योमेट्री बहुत स्मूथ जाएगा तुम्हारा पूरा। तुमको पता ना मैथ्स में दो पार्ट होते हैं, अलजेब्रा, ज्योमेट्री। एट्थ में ऐसा कुछ नहीं होता। नाइन्थ में अलजेब्रा की बुक अलग होती है और ज्योमेट्री की बुक अलग होती है, ठीक है। अलजेब्रा में कुछ आठ, आठ नौ चैप्टर होंगे, ज्योमेट्री में कुछ सात आठ चैप्टर होंगे, सिलेबस खत्म, बस इतना ही होता है। एकदम इजी होता है, प्रैक्टिस करनी पड़ती है, दैट्स इट। तो प्रैक्टिस बहुत करना मैथ्स में, बुक भर जानी चाहिए चार पांच, ठीक है। कितने लोग रेडी है बुक भरने के लिए चार पांच? एक किसने बोला ये? <laughs> वेरी गुड, वेरी गुड बेटा, अच्छा लगा सुन के, ये जज्बा चाहिए अपने को। तो ज्योमेट्री क्या होता है, उसका मीनिंग क्या है, वो तो हम समझेंगे डेफिनेटली, वो तो तुमको सिलेबस समझ में भी आएगा। लेकिन चलो काम की बात करते हैं थोड़ी सी आज। पहली चीज ये है बच्चों, सबको बोर्ड क्लियर दिख रहा है? हाँ, तो पहली चीज तो बच्चों ये होता है, पहला टॉपिक, पहला कंसेप्ट ये है पॉइंट। पॉइंट का मीनिंग क्या होता है? व्हाट इज पॉइंट? हाँ वो सब ठीक है, लेकिन पॉइंट, हाँ दैट इज ठीक, ठीक है, पर व्हाट इज पॉइंट? बस नॉर्मल डॉट, इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं अपन पॉइंट को? ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। ये क्यों करते हैं अपन पॉइंट क्यों डालते हैं? बिकॉज हमको पता करना, हमको बताना होता है नॉर्मल इंग्लिश में कि भाई हम लोग रोक रहे हैं चीज को भी, ये चीज को हम स्टॉप कर रहे हैं, बराबर कि नहीं? सो बेसिकली पेंसिल से बनाते हैं पेपर पे एक नॉर्मल डॉट की तरह, और इसको तुम डिफाइन नहीं कर सकते पॉइंट को कि पॉइंट इतना बड़ा होना चाहिए या इतना बड़ा होना चाहिए या इतना होना चाहिए। पॉइंट तो पॉइंट होता है। तो पॉइंट इंग्लिश में किस काम आता है? किसी भी चीज को रोकने के लिए। लेकिन मैथ्स में क्या काम आता है? तो किसी भी चीज को डिफाइन करने के लिए। जैसे मैं फॉर एग्जांपल बताता हूँ, तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ, एक लाइन है कोई, तो इसको मैं ऐसे डॉट कर सकता हूँ और ऐसा लिख सकता हूँ ए लिख सकता हूँ, इधर एक पॉइंट होगा, उसको मैं बी लिख सकता हूँ। तो पॉइंट को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं? डॉट से करते हैं और उसके साथ लेटर लिख सकते हैं ए। तो ए और ये हो जाएगा पॉइंट ए, ये हो जाएगा पॉइंट ए। सिंपल, एकदम बचकानी चीज, कुछ बड़ी बात नहीं थी इसमें, ठीक है। इतना क्लियर है सब लोगों को? उसके बाद आते हैं हम सेकंड टॉपिक लाइन पे। अब लाइन क्या होता है? लाइन सिंपल चीज है, अगेन नॉर्मल लाइन जैसे मारते हो तुम लोग स्केल से, बराबर कि नहीं? कैसे मारते हो, कैसे मारते हो स्केल से लाइन नॉर्मल इस तरह से। लेकिन लाइन में डिफरेंस क्या है, यहाँ पर हम एरो से रिप्रेजेंट करते हैं।
अब इसका मतलब होता क्या है बच्चा बेसिकली तो ये कितने भी डायरेक्शन में जा सकता है आगे। ये दोनों ना दोनों कितना भी खींच सकते हो आप इसको। लाइन का मतलब क्या होता है? आप इनको किधर से भी खींच सकते हो। इसको मैं कांदिवली तक लेके जा सकता हूँ, इसको मैं गोरेगांव तक लेके जा सकता हूँ, ठीक है? या तो इसको मैं किधर भी लेके जा सकता हूँ wherever I want to so it can be it can be infinite मतलब इसको किधर भी खींच सकता हूँ मैं लाइन को, बराबर के नहीं? इतना क्लियर है? It can be extended in both the direction extended in both direction कितना भी खींच सकता हूँ मैं, इस बात को समझ रहे हो तुम लोग? बच्चों लाइन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम करते क्या है? हम अलग अलग पॉइंट्स यूज़ करते हैं। लेट्स से यहाँ पर मैं नाम दे देता हूँ ए बी सी तो ये एक तरीका है लाइन को रिप्रेजेंट करने का। या तो मैं क्या बोल सकता हूँ? ये सेम लाइन मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर दी। तो मैं आप बोल सकता हूँ लाइन एल इसको मैं नाम लूँगा नाइन सुना होगा तुमने स्टैंडर्ड में। बस नाम दे दिया इसको मैंने, नामकरण कर दिया इसका। तुम्हारा नेक्स्ट नाम कैसे होता है? इसका इसका भी नाम होगा ना? ठीक है? ठीक है बेटा क्लियर है? तो लेकिन यहाँ पर क्या है? या एक एक इसको इंडिविजुअल लिखने का तरीका क्या है? ये मैंने ए लिखा इधर बी लिखा तो इसका मैं इधर मैं क्या बता सकता हूँ? लाइन ए बी एक लाइन है लाइन बी सी एक लाइन है, और बड़ी लाइन ए टू सी ये एक लाइन है। ठीक है? तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ। या मुझे एक एक का नाम तो मैंने एक एक का नाम लिख दिया है, पर ए बी का लिख दिया बी सी का लिख दिया ए सी का लिख दिया, सबका लिख दिया अपन ने। बराबर? लेकिन मुझे चाहिए कि एक एक का नाम नहीं लिखना मुझे मुझे पूरी लाइन का लाइन नाम लिखना है। तो मैं क्या कर दूँगा? पूरी लाइन को नाम दे दूँगा एल बराबर कि नहीं? जैसे तुम्हारा नाम समझो फॉर एग्ज़ाम्पल तुम्हारा नाम है ध्रुव, बराबर? घर पे तुमको छोटू बुलाते होंगे, पतलू बुलाते होंगे, बाबू बुलाते होंगे, लेकिन तुम्हारा एक नाम तो है ना कोई कॉमन बराबर के नहीं? तो वो मैं दे सकता हूँ तुम लोगों को, ध्रुव, बराबर के नहीं? बाकी तुम्हारे और सारे नाम भी होंगे। तो लाइन को मैं एक नाम से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, मुझे चाहिए तो मैं कर सकता हूँ। क्लियर है इतना? क्लियर है बेटा? लेकिन बेटा अब एक चीज़ और याद रखना, लाइन तो बहुत लंबी चलती है, लेकिन मुझे चाहिए कि कोई चीज़ रुक जाए। तो तुमने वर्ड सुना है? सेगमेंट। सेगमेंट को आप माप सकते हो, इधर से लेकर इधर तक ही होगा। लेट्स से ये ए है, ये बी है, इसका कुछ distance होगा, लेट्स से टेन सेंटीमीटर या फाइव सेंटीमीटर।
अब लेंथ कैसा होता है? ये बहुत इनफाइनाइट होता है, ये कितना भी दूर जाएगा, इसको तुम माप नहीं सकते ऐसे। लेकिन अगर तुमको चाहिए कि मुझे इतना पोर्शन ही चाहिए, मुझे इसको मेजर करना है, तो उसके लिए अपन क्या कर सकते हैं बच्चा? सेगमेंट ले सकते हैं। सेगमेंट का एक वजन, एक वो होता है, मेजर होता है, इसको आप माप सकते हो। इतना क्लियर है बेटा? इतना क्लियर है? तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ? Segment A B, segment A B, इसको लिखने का तरीका कैसा है? सेगमेंट ए बी। इतना क्लियर है बेटा? इतना क्लियर है? अब बच्चा मैंने तुम लोग को पॉइंट बताया, मैंने तुमको लाइन बताया, मैंने तुमको सेगमेंट बताया, लेकिन ये सब मैं तुमको क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि मुझे तुमको सिखाना है distance कैसे निकालता है, distance कैसे निकालते हैं। मैंने जो ग्रुप पे वीडियो भेजा था कितने लोगों ने देखा वो? सबने देखा होना चाहिए, तभी तुमको आज का अच्छे से समझेगा। वो मैथ्स का वीडियो भेजा था ना मैंने, सबने देखा है वो? सबने देखा है बेटा? बहुत जरूरी था बेटा वो, बहुत जरूरी था, क्योंकि distance निकालना जब मैं सिखाऊँगा बच्चों तुमको वो वीडियो बहुत काम आएगा। देखो जो भी मैं बेसिक वीडियो तुमको भेजूँगा वो बहुत तुमको काम आने वाला है, तो तुमको अगर वो समझा है अच्छे से तो तुमको आगे का बहुत ईजी लगेगा। ठीक है, चलो मेरे को आंसर दो। फॉर एग्जाम्पल इतना लिख लिया सब लोगों ने? इतना लिख लिया बेटा? लिख लो बेटा, जैसे मैं बताता हूँ वैसे लिख दिया करो, तुम्हारा दोनों काम एक साथ होता होता जाएगा। ठीक है, गुड। जैसे लिखा गुड, नहीं लिखा वो लिख दो। तो मैंने पॉइंट बताया क्या होता है, मैंने सेगमेंट बताया, मैंने लाइन बताया। सेगमेंट इनफाइनाइट डायरेक्शन में जाता है, इनफाइनाइट डायरेक्शन में तो समझते हो, दूर तक एकदम, उसको तुम रोक नहीं सकते, है ना, पंछी की तरह उड़ता रहता है, रोक नहीं सकते, रोक के दिखाओ हिम्मत है तो। ठीक है। और सेगमेंट कैसा होता है, इसका वैल्यू, वैल्यू आपको पता चल सकता है। ठीक है सर, distance कितना है, टेन सेंटीमीटर, तो इसका वैल्यू आपको पता चल सकता है। ठीक है, इतना क्लियर है बेटा सब लोगों को? अच्छे से समझना बेटा, जो भी मैं सिखाऊँगा अच्छे से समझना एक एक चीज, कुछ भी डाउट हो एकदम पूछ लेना अच्छे से, तो तुम्हारा टॉपिक एकदम क्लियर हो जाएगा, है ना। टॉपिक चैप्टर बहुत ईजी है बेटा, लेकिन है ना तुमको अच्छे से आना चाहिए। फिर तुमको कोई भी क्वेश्चन दूँगा तो आना चाहिए वैसा, एकदम एकदम अच्छे से मैथ्स तुम्हारा होना चाहिए, एकदम स्ट्रांगली। इसके लिए बेसिक वीडियो में जो भेजता हूँ ना बच्चा, वो देखा करो, तुमको बहुत काम आएगा। लिख लिया बेटा इतना सबने? लिख लिया बेटा? ओके, कोई बात नहीं, जिसका बाकी है I again be sending video, तुम लोग देख सकते हो, ठीक है, या तुम लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो बच्चा, एक मस्त तुमको बताता हूँ, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो तुम लोग। फिर तुम लोग अपने नोट्स बनाना अच्छे से, हम्म, अच्छे नोट्स बनाना, खुद से नोट्स बनाना, खुद के नोट्स बनाना। कितने लोग लिख के हो गया ये, किसका नहीं हुआ वो स्क्रीनशॉट निकाल लो बेटा, स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट निकाल लो या पिक ले लो, या मैं वापस तुम लोग को जब सेंड करूँगा ग्रुप पे वीडियो तो तुम देख लेना, लिख लेना फटाफट।
बच्चा do you know number line? तुम लोग को पता है नंबर लाइन क्या होता है? सबको पता है नंबर लाइन क्या होता है? चलो मुझे बताओ, लेट्स एक नंबर लाइन है, मस्त नंबर लाइन है, यहाँ पर जीरो है फॉर एग्जांपल, तो राइट साइड में क्या होगा बच्चों? राइट साइड में क्या होगा? पॉजिटिव मतलब one two three four five six seven eight nine ten, and it is a line, it will go on, you can not stop it. तुम बोलोगे नहीं, नहीं इधर रुकना चाहिए, ऐसा नहीं, चलता रहता है, ये चलता रहता है, बराबर कि नहीं? डुरासेल बैटरी चलती रहेगी। उसके बाद लेफ्ट में क्या होगा? नेगेटिव नंबर्स, जो हम हैं भैया, आजकल हम नेगेटिव हो चुके हैं जिंदगी में बहुत, ऐसा लगता है क्या करें, जिंदगी खराब हो गई है, हम नेगेटिव नंबर्स की तरह हो गए आजकल, है ना? Always try to be positive, never negative, <laughs> but negative numbers are also important. Okay, तो minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, चलता जाएगा। कितने लोगों को बात समझ रही है? बच्चा मैं जो भी वीडियो भेजता हूँ मैथ्स के बेसिक्स के, वो देखा करो, वो उस, मेरे टॉपिक से कनेक्टेड ही होंगे। मैं पहले वो क्यों भेजता हूँ कि तुम्हारे एट्थ के बेसिक स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, तभी मैं तुमको नाइन्थ का सिखा सकता हूँ। अगर जिन्होंने वो वीडियो देखा होगा उनको आज का लेक्चर बहुत ईजी लगने वाला है। नेक्स्ट टाइम से बेटा मेक इट अ पॉइंट, देखा करो। देखोगे सब लोग? देखा करो बेटा, तुम लोग को बहुत फायदा होगा, बहुत बहुत फायदा होगा। अच्छा कितने लोगों ने नहीं देखा वो वीडियो बेसिक वाला? ऑनेस्टली बताओ कितने लोगों ने नहीं देखा? देखा करो बेटा, देखा करो प्लीज, देखा करो, देखा करो प्लीज, देखा करो तुम लोगों को, वरना बहुत प्रॉब्लम होगी। इसके लिए बेसिक तुम्हारा स्ट्रांग होने चाहिए। इसके लिए मैं वो बनाया ना, क्यों बनाया? तुम लोग बेसिक तुम्हारे स्ट्रांग हो। अभी आज से सब लोग मैं जो भी वीडियो भेजूँगा सब देखना, ठीक है बेटा? ठीक है बेटा। बेटा अभी चलो बताओ मेरे को, मैं इसको नाम दे देता हूँ, उसका नामकरण करता हूँ मैं। मैंने क्या बोला, ये सब एक पॉइंट की तरह ही है ना, ये सब पॉइंट की तरह ही है ना बेटा। लेट दे, मैं इसका नाम दे देता हूँ ए, इसका बी, इसका सी, इसका डी, इसका E, F, G, H, I, J. इसका क्या नाम दूँगा मैं? कुछ भी दे सकता हूँ, K, L, M, N, O, P. क्या मैं नाम दे सकता हूँ बेटा? ऐसे नाम दे सकता हूँ? नाम दे सकता हूँ बेटा मैं? नाम दे सकता हूँ? अब मेरा क्वेश्चन तुम लोग से ये है बेटा, ये हर एक पॉइंट को अपन क्या बोलते हैं? ये हर एक पॉइंट को अपन पॉइंट बोलते हैं बच्चा, बराबर। लेकिन मैथ्स में इसको एक और नाम देते हैं अपन। मैथ्स में मतलब पॉइंट देखो, नहीं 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 नहीं, सुनो सुनो सुनो, वो तो ठीक है, ये इंटीजर से मालूम पड़ गया तुमने, बच्चा वीडियो बेसिक का देखना, अगेन I am repeating, वो तुमको बहुत हेल्प करेगा। अब मैं तुमको कुछ चीज बताता हूँ। हाँ वो तो तुम समझ रहे हो, जीरो भी है, पॉजिटिव नंबर्स भी, नेगेटिव नंबर्स भी, तो ये इंटीजर है, ये तुम समझ रहे हो, इंटीजर एट में पढ़ा होगा, जिसको याद नहीं टेंशन मतलब मैं बेसिक वीडियो भेजूँगा तुमको और क्लियरली समझेगा। लेकिन पॉइंट ये नहीं है, पॉइंट ये है, देखो ये पॉइंट ए है, पॉइंट ए, पॉइंट ए के पास वैल्यू कौन सी है? जीरो। पॉइंट बी के पास वैल्यू कौन सी है? बोलो बेटा। <laughs> सुन पहले बात सुन मेरी, टेंशन मत ले, जब बनानी होगी तब बोलूँगा। अभी जो मैं बता रहा हूँ कोई भी एक बुक में लिख लो, ठीक है? <laughs> ठीक है भव्य, वेरी गुड बेटा, very good. So point A, Bhavya को झटका लग गया बीच में ही, बुक बनानी है, बुक बनानी है। <laughs> Okay okay, so point A, तो पॉइंट ए का वैल्यू कौन सा है? जीरो। पॉइंट बी का वैल्यू कौन सा है? वन। बराबर बराबर। तो उसको अपन बोलेंगे क्या बेटा, इसको अपन बोलेंगे क्या? बच्चा सब म्यूट कर दो पहले, सब म्यूट कर दो। इसको हम बोलेंगे क्या? Coordinate of point A. Coordinate का मतलब क्या? वो वैल्यू कितनी है। नया वर्ड है लेकिन समझ जाओगे। कोऑर्डिनेट बोलो मेरे साथ, कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट बी। अब तुम मुझे बताओ बच्चा, कोऑर्डिनेट पहले वर्ड सुना है तुमने? वर्ड सुना है कोऑर्डिनेट? कभी वर्ड सुना है? नहीं सुना? आज सुन लो। कोऑर्डिनेट बच्चा, coordinate of point C. Very good बेटा। सो कोऑर्डिनेट ऑफ सी क्या हो जाएगा बेटा? Coordinate of point C, coordinate of point C क्या है? Two. Coordinate of point D, coordinate of point E, coordinate of point F, coordinate of M, coordinate of M, coordinate of let's say K, coordinate of O minus five, coordinate of K minus one. So मैं तुमको अगर पूछूँ, मैं अगर तुमको पूछूँ coordinate of point H, coordinate of point H is, अरे क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। क्लियर है बच्चों? कोऑर्डिनेट किसको बोलते हैं? वो वैल्यू को बोलते हैं, ठीक है। वो हर एक के लिए अलग अलग होगी, बराबर के नहीं? बराबर के नहीं? बराबर बराबर।
हंड्रेड एंड टेन परसेंट अलग होगी, बराबर कि नहीं? अब बच्चों में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज सीखेंगे यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट। इतना इतना लिख लो बेटा, इतना लिख लो। इतना लिखने के बाद हम इंपॉर्टेंट चीज समझेंगे। जैसे मैं बताता हूँ ना बच्चा, लिख लेने का, लिख लो इतना, लिख लो इतना, इतना लिख लो बेटा, लिख लो बेटा इतना। कोऑर्डिनेट का मतलब क्या होता है मैंने बताया, तो हर एक पॉइंट के कोऑर्डिनेट अलग अलग होंगे। अब हम इससे कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज निकालेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ना। इससे हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज निकालने वाले हैं आज, आज के लेक्चर में, तो बहुत मजा आने वाला है। तुमको मैंने जो वीडियो भेजा था बेटा, बेटा बेसिक वाला, वो बहुत अच्छे से तुम लोगों ने देखा होगा, मैं उम्मीद कर रहा हूँ तुमको बहुत हेल्प करेगा वो। चलो मुझे थोड़ा कंपैरिजन बताओ, मैंने उस वीडियो में तुमको कंपैरिजन बताया था। फाइव बड़ा है या जीरो बड़ा है? जो बड़ा होता है यहाँ पर टू माउथ्स ओपन, दो मुँह खड़े हो जाएँगे यहाँ पर, ठीक है। फाइव ग्रेटर क्रोकोडाइल, हाँ जो भी कुछ बोलो तुम लोग इसको, क्रोकोडाइल मुँह, ठीक है। फाइव ग्रेटर देन जीरो। अब मैं लेता हूँ टू और माइनस टू, कौन बड़ा होगा? लेकिन अब मैं बोल दूँ माइनस फाइव और जीरो, माइनस फाइव जीरो, मैंने वीडियो में बताया हुआ है, ये सब तुमको पता होना चाहिए। मैं बोलूँ minus three minus five, minus three minus five, minus में छोटा वाला बड़ा होता है। कितने लोगों को समझ रही है बात? माइनस में छोटा वाला बड़ा होता है, समझ रही है? देखो ये एडवांटेज है, वो सब तुमने वीडियो देखा होगा तो तुमको समझ रहा होगा अच्छे से। अभी सबको क्लियर है बेटा ये comparison? Okay good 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 good. उसके बाद three and three, three and three is equal to, दोनों भी इक्वल होंगे, बराबर कि नहीं? अब बच्चा लोग कुछ कुछ चीजें समझो अच्छे से। अब मैं तुमको बोलूँगा, हाँ अब मैं तुमको चीज पूछता हूँ, मुझे उसका आंसर देना, ठीक है? Point B, point B and point E, बच्चा म्यूट कर दो प्लीज, बहुत आवाज आ रही है। Point B and point E कितनी दूर पे है, कितनी दूरी में है? देखो पॉइंट बी इधर है और पॉइंट ई इधर है, दोनों एक दूसरे से कितनी दूरी पर है?
ध्यान से देखना बच्चों, ये एक, दो, तीन, वेरी गुड, जिसने भी तीन बोला बधाई हो, very good very good. So तीन यूनिट्स की दूरी पर है, तीन यूनिट्स। यूनिट्स मतलब क्या? वो मीटर भी हो सकता है, सेंटीमीटर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। यूनिट्स का मतलब क्या होता है? वो कुछ भी हो सकता है, हमको नहीं पता। वो मीटर भी हो सकता है, सेंटीमीटर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, किलोमीटर भी हो सकता है। जैसे कि ये बोरीवली है, जो ये है एल्फिंस्टन रोड या कुछ जगह हो गई है, ठीक है। तो ये दोनों कितने दूर पे है, दूरी पर है एक दूसरे से, तो वो अपने को निकालना है। क्लियर है बेटा? बेटा क्लियर है? इतना क्लियर है? कितनी दूरी पर है समझ गया? कोई भी चीज कितनी दूरी पर है समझो। Point point C and point J, अब मैं बढ़ा रहा हूं थोड़ा। Point C and point J, अब ये कितनी दूरी पर है बताओ, सोचना थोड़ा, सोचो सोचो थोड़ा। नहीं बेटा गलत बोल रहे हो, थोड़ा देखो, देखो अच्छे से देखो। Point C and point J, अच्छे से देखो। नहीं बेटा कैसे, देखो अच्छे से देखो थोड़ा। एक्सीलेंट। एट किसने बोला? एट किसने बोला? एक्सीलेंट बच्चा। सी टू डी देखो, सी टू जे, तो ये एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ, एट यूनिट्स दूर है बेटा। बच्चों सी से डी एक, डी से ई एक, ई से एफ। अरे चटनी बेटा ध्यान दो इधर, चटनी मत खाओ, चटनी बाद में खाना। चटनी, पाव भाजी, वड़ा पाव सब बाद में खाना। कितने लोगों को क्लियर है ये बात? कोई चीज कितनी दूर होती है, ये बात कितने लोगों को क्लियर है? ये दूरियां इन राहों की दूरियां, तो ये दूरियां समझ रहे तुम लोग को? ये दूरी कैसे निकालते हैं, बराबर के नहीं? अब बच्चों थोड़ा मैं ट्विस्ट लाता हूँ स्टोरी में, थोड़ा ट्विस्ट लाता हूँ मैं, मजा आएगा। देखो ट्विस्ट लाने में मजा आता है। ये तो सिंपल नंबर्स थे, zero one two three four, ये सब तुमको समझ रहे थे, सामने सामने दिख रहे थे। लेकिन अगर कुछ ऐसा हो जाए, कुछ ऐसा हो कमाल कि मैं तेरा हो जाऊं, तू है किसी और की फिलहाल। ओके गाना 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 बंद, गाना बंद, गाना बंद, ओके गाना बंद। अभी थोड़ा देखते हैं, सब लोग को दिख रहा है बेटा? दर्शन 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 दर्शन, दर्शन दिख रहा है? टेको दर्शन दिख रहा है? सबको दिख रहा है बेटा? निष्का दिख रहा है? निष्का, निष्का दिख रहा है बेटा? निष्का दिख रहा है बेटा? बेटा तुम लोग को आवाज आ रही है मेरी? ओके बच्चों मैं इसको नाम दे देता हूँ ए सी डी ई के, ये जेड, ये पी, ये क्यू। अब मैं तुमको पूछूँगा, तुमको दूरियाँ निकालनी है ए और ई के बीच में, कैसे निकालोगे? तुमको दूरियाँ निकालनी है, कैसे निकालोगे? जैसे मैंने पहले बताया था वैसे भी कर सकते हो, बराबर के नहीं, लेकिन फिर वो उसमें टाइम जाएगा बहुत ज्यादा। मैं तुम लोग को एकदम सिंपल ट्रिक बताता हूँ, एकदम सिंपल ट्रिक कैसे निकालते हैं। Are you ready? Are you ready? ये दो लोगों की दूरियाँ कैसे निकालते हैं, है ना, ये मैं तुमको सिखाऊँगा आज करना। बच्चों समझो, फॉर एग्जाम्पल मुझे दूरी निकालनी है ए और ई के बीच में, मुझे distance निकालना है ए और ई के बीच में, मुझे निकालना है distance between A and E. पता है सिंबल कैसे होता है लिखने का बेटा? सिंबल distance का स्मॉल डी आ जाएगा, और बिटवीन किसका निकालना है? ए एंड ई। ए किसको, किसने बोला ये ए कॉमा ई? किसने बोला? एक्सीलेंट। कैसे मालूम बेटा, था क्या पहले तुम लोग को ये? अरे बाप रे <laughs> वही मैं सोचू। ओके, तो distance बच्चा कैसे निकालोगे? Distance का सिंबल होता है डी, स्मॉल डी, और किसके किसके बीच में निकालना है बच्चा? ए और ई। फॉर एग्जाम्पल तुमको distance निकालना है between, between Bhavya and Dhruv, तो तुम कैसे निकालोगे distance को? कैसे लिखोगे? स्मॉल डी। भव्य को क्या लिखोगे? कैपिटल बी, और ध्रुव को क्या लिखोगे? Capital B. क्लियर है? तो इसका मतलब क्या होगा, इसको रीड करो बच्चा, distance between Bhavya and Dhruv, इसको ऐसे रीड करोगे, distance between Bhavya and Dhruv. अब निकाल सकते हो तुम, टेप वेप लेकर आओ, निकालो, कर सकते हो, बराबर कि नहीं? बराबर।
तो ये लिख होता है लिखने का तरीका, ये होता है लिखने का तरीका, लिखने का तहजीब तरीका ये होता है। अब बच्चों एकदम सिंपल तरीका बताता हूँ, एकदम सिंपल तरीका। पहले तो मेरे को बताओ, पहले तो हमको नाम देना पड़ेगा उसको, उसकी वैल्यू हमको लिखनी पड़ेगी, हमको ए और ई का distance निकालना है। तो बच्चों coordinate of, coordinate of, coordinate of point A क्या है? जीरो। फिर कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट ई क्या है? फिर तुमको बताना पड़ेगा कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, एट बड़ा है या जीरो बड़ा है? Eight. Now eight is greater than zero. So मैं ऊपर लिखता हूँ बेटा, अब इसका distance कैसे निकालेंगे ध्यान से देखना, एकदम एकदम प्यारा सा कंसेप्ट है, एकदम प्यारा सा, एकदम इजी कंसेप्ट है, एकदम प्यारा सा कंसेप्ट है। हम निकालेंगे distance. अब distance बिटवीन किसका निकालना है अपने को? Distance बिटवीन ए एंड बच्चा, distance बिटवीन ए एंड निकालना है, तो फॉर्मूला इज, फॉर्मूला इज याद रखना मैं जो बोलूँगा अभी बहुत इंपॉर्टेंट है। Greater coordinate, greater coordinate minus, उसके बीच में माइनस के sign, greater coordinate minus smaller coordinate. कितने लोगों की बात समझ रही है? Greater coordinate minus smaller coordinate. अब इनमें से, इन दोनों में से ग्रेटर कौन सा है बच्चा लोग? एट और जीरो में से बड़ा कौन सा है? एट माइनस स्मॉलर कोऑर्डिनेट, छोटा कौन सा है बच्चों? जीरो। देखो एट माइनस जीरो क्या होता है? आठ में से कुछ नहीं निकाला तो कितना बचेगा? आठ। देखो distance between A and E is eight. Clear है? और अपन आगे लिखेंगे यूनिट्स। क्या लिखेंगे? यूनिट्स, वरना मार्क्स कट जाएँगे बच्चा। यूनिट्स लिखेंगे। यूनिट्स क्यों? क्योंकि कोई इतना भी हो सकता है, एट सेंटीमीटर भी हो सकता है, एट मीटर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो इधर से स्टार्ट करो लिखना question, what is the distance between this, फिर ये पूरा लिखना है इतना। कितने लोगों को समझा ये बात अच्छे से? सबको समझा बेटा? अब इसकी अपन को बहुत प्रैक्टिस करनी है, बहुत प्रैक्टिस करनी है। तो पहले इतना लिख लो बेटा, फिर मैं तुमको प्रैक्टिस कैसे, एक एक स्टेप अच्छे से। कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट ए क्या था, कोऑर्डिनेट ऑफ पॉइंट ई क्या था, कौन सा किससे बड़ा है, और फिर फॉर्मूला बोलो मेरे साथ, फॉर्मूला बोलो। Distance is, distance is greater coordinate minus smaller coordinate, greater coordinate minus smaller coordinate. प्यार से बोलो, greater coordinate minus smaller coordinate.
जोर से बोलो, जोर से बोलो, जोर से बोलो, बोलो। Greater coordinate minus smaller coordinate, जोर से बोलो, greater coordinate minus smaller coordinate, जोर से बोलो जय माता दी, सारे बोलो जय माता दी। Greater coordinate minus smaller coordinate, clear है? तो हमने माता जी का नाम ले लिया है अभी, उनका आशीर्वाद हमारे ऊपर है, तो अभी एक भी सब मिस्टेक नहीं करेंगे, ये गारंटी हमको माता जी ने दे दी है, आश्वासन दे दिया है। तो अब हम शुरू करते हैं एग्जाम्पल्स को करना। इतना लिख लो पहले, इतना लिख लो पहले।